चला के BJP किसी को इनविटेशन देने के लिए नहीं जाती है।
अगर मैं प्रमाणित नहीं कर पाया कि भाजपा चोरों निकम्मों की सरकार है तो यही खड़ा।
अब चलो ठीक है, आप, आप प्रमाणित करेंगे।
का क्या था कि हम सीकर शहर में आके भाषण देके भीड़ नहीं मिली सर भाषण देने को, मुंह दबा के बाईपास से निकले वापस।
कहता मैं बात
बिना काम के 400 पार कैसे लगाओगे आप?
और मिठाई खा लेना एडवांस में शुभकामना दे रहा हूँ, शुभकामनाएं सबको मिठाई को लाएंगे अभी।
कोई बंदा इस देश में कश्मीर से कन्याकुमारी तक चला है तो वो Rahulgandhi है।
बच्चे को भी आप पूछोगे ना कि नरेंद्र modi कौन है वो बता देगा, और Rahulgandhi कौन है वो पूछ लेना आप, अगर बता दे आप मेरे को बता दे।
प्रदेश में इन समय बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है और तपते सूरज के सामने कहीं ना कहीं राजनीति भी गर्मा रही है। राजस्थान प्रदेश वैसे तो वीरों की भूमि कहा जाता है, लेकिन इसकी गर्मी हो या सर्दी, दोनों की चर्चाएं पूरे देश में होती हैं, आम है। और चर्चाओं में लेकर अगर बात करें सीकर और चूरू की, तो चूरू छोड़ दीजिए, हाल फिलहाल हम सीकर में खड़े हैं। सीकर की राजनीति भी अभी गरमाई हुई है। यहाँ पे एक सांसद हैं जो सुमेधानंद सरस्वती संत हैं, महात्मा हैं, उसके सामने लड़ रहे हैं कॉमरेड अमराराम, जो कि गठबंधन करके Congress में आए हैं। हाल फिलहाल मेरे सामने सीकर में तमाम प्रत्याशी के समर्थक जो हैं वो बैठे हुए हैं। बात करें Congress की, बात करें बात करें BJP की, दोनों के प्रत्याशी यहाँ पे बैठे हुए हैं। हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि किस प्रकार से इस क्षेत्र का विकास हुआ और किस प्रकार से इस क्षेत्र के विकास को लगाम लगी या फिर कहीं ना कहीं जो आयाम थे वो नहीं छुपाए। बात करें दो बार सांसद रह चुके सुमेधानंद सरस्वती की और बात करें अमराराम की, अमराराम विधायक लगातार पांच बार हार चुके हैं, लेकिन फिर भी उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और लगातार इंडिया गठबंधन के साथ में और Congress से अपना नाता जोड़ा है। सबसे पहले मैं Congress ब्लॉक अध्यक्ष जो हैं उनके पास आना चाहूँगा। सर, किस प्रकार देखते हैं पूरे चुनाव को, क्योंकि लगातार इधर BJP के सांसद सुमेधानंद सरस्वती हैं और दूसरी बात अमराराम है, क्या देखते हैं?
बिल्कुल सर, सबसे पहले तो मैं धन्यवाद देना चाहूँगा जो मीडिया ने आज खुले मंच पर ये जहमत उठाई है कि सभी के विचार रखे जाएं। तो मीडिया जैसे कि चौथा स्तंभ है देश का, इसके लिए मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ आप सभी को। और मैं ये बताना चाहता हूँ सर कि संदीप जी अग्रवाल जी, nagari media जी को बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपको ये बताना चाहूँगा सर कि सीकर में, सीकर एक मुद्दों का चुनाव है, सीकर एक किसान नेता का चुनाव है। यहाँ से जो कॉमरेड अमराराम जी खड़े हुए हैं, एक रियल किसान नेता के रूप में अपनी पहचान बनाई है। उन्होंने तीन दिन, तेरह दिन या तेरह महीने बॉर्डर पे जाके, जहाँ पे बॉर्डर पे किसानों ने लड़ाई लड़ी है, उनके हक की लड़ाई लड़ी है, किसी भी किसान की लड़ाई को जब से उन्होंने स्टार्ट किया है, किसी को अधूरा नहीं छोड़ा है। और हमारे यहाँ के एक वर्तमान सांसद सुमेधानंद जी है, जो पिछले दस साल से यहाँ सांसद है, लेकिन उन्होंने एक भी आवाज़ सीकर जिले के लिए या सीकर शेखावाटी के लिए नहीं उठाई है। तो हमारा इन मुद्दों पे चुनाव है, जो सात सौ किसान।
सांसद सुमेधानंद सरस्वती का कहना है कि हमने रेल लाइनों की बात कर लें, बात करें सड़कों की विकास की बात कर लें, बात कर लें सेंटर गवर्नमेंट के कोई भी कार्य हैं, विकास कार्य हैं, हमने फुल जोर काम किया है, लेकिन आप मना कर रहे हैं।
सर देखिए, आजकल वैसे पहले वाली बात तो रही नहीं है कि कोई काम करता है झूठ बोल देगा। आजकल तो एक दो बाई दो का पत्थर लगाते हैं, जो भी काम करता है उसमें पत्थर अंकित होते हैं। आप पूरे सीकर शहर में देखेंगे या पूरे सीकर जिले में देखेंगे, जहां देखेंगे आपको एक पत्थर नहीं मिलेगा जिसपे सांसद सुमेधानंद सरस्वती लिखा हुआ हो। तो मैं ये कहना चाहता हूँ, काम बोलता है और सीकर सांसद सुमेधानंद सीकर में एक भी प्रोजेक्ट लेके नहीं आए हैं, बल्कि यहाँ पे जितने भी प्रोजेक्ट आए हैं खाली वो लोग झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ, एक ही झूठ को सौ बार बोल के वो सच करने की कोशिश में लगे रहते हैं। इसके अलावा उनका कोई काम नहीं है।
अमराराम भी पांच बार विधायक आ चुके हैं, विधायक ही आ चुके हैं लगातार।
वो तो कायदे की बात है, लेकिन हम ये बोलना चाहते हैं कि वो विधायक आए अपने अपने दम पर आए। ये मामला ऐसा था कि कहीं ना कहीं विधानसभा का चुनाव और loksabha का चुनाव, loksabha के चुनाव में अपन ये बोले कि वहाँ सुमेधानंद सरस्वती कौन जानता उनको, कहाँ से हैं वो, ये तो हमें बताए ना कि हम मैं वहाँ से हूँ। आज
दो बार दो बार सांसद सांसद रह चुके
दो बार सांसद रह चुके, लेकिन आज तक मैंने मेरे खुद के मत मताधिकार का प्रयोग किया है। मैंने आज तक Congress पार्टी को ही वोट दिया है, ना कि सुमेधानंद।
पार्टीबाजी अलग है, लेकिन कहीं ना कहीं
सुनो तो सही, मैंने सिर्फ Congress पार्टी को वोट दिया था। क्यों? मैं उनको जानता ही नहीं, वो कहाँ से आए, कैसे आए, क्यों आए। आज दे उन्नीस सौ तिरानवे में मैं सुन रहा हूँ, अभी उन्नीस सौ तिरानवे में वो पिपराली पंचायत में आए थे। ओम प्रकाश मुंड है, उन्होंने उन्हें वहाँ जगह दी थी कि आप यहाँ हमारी गायें चराओ। तो वो गायें चराने के लिए उसके बाद में उन्होंने क्या किया, क्या किया उस चीज़ के लिए उन्होंने यही किया कि जितने भी तो जाट हॉस्पिटल वगैरह थे और जितने भी ए, मतलब विद्याश्रम थे, उनसे चंदा इकट्ठा किया और चंदा इकट्ठा करके उसके बाद में वो सांसद बने। सांसद बनने के
जगदेव जी जगदेव जी दो बार सांसद आ चुके हैं, अब उन्होंने विकास किया कि नहीं किया? दूसरी बार सांसद बना, तीसरी बार पार्टी ने दाव खेला उन पे।
अभी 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 तक तो मेरे सामने तो ऐसा कोई रोल नहीं है।
अध्यक्ष महोदय, अध्यक्ष महोदय मेरी बात सुनिए आप। लगातार स्टार प्रचार योगी की बात कर ले, modi की बात कर ले, अमित शाह की बात कर ले, लगातार आ चुके हैं BJP पक्ष में। आपके यहाँ से Congress में कौन आया?
सर हमारे यहाँ कॉमरेड अमराराम जी अपने आप में इतना बड़ा नाम है। यहाँ विधायक महोदय राजेंद्र जी पारीक
पांच बार क्यों आ रहे हैं? नाम बड़ा है तो पांच बार क्यों आ रहे?
कहाँ आ रहे हैं सर? ये तो बड़े लोग ही आ रहे हैं, modi जी आ रहे हैं, कभी अमित शाह जी आ रहे हैं।
हारे क्यों हारे? विधानसभा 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 चुनाव में क्यों हारे?
सर इनको डर है, कहाँ कौन आ रहा विधानसभा में? सीकर में पांच विधानसभा सीटें में Congress जीती हुई है।
अमराराम की बात कर रहा हूँ
तो नहीं, अमराराम जी तो कॉमरेड है सर, अभी तो इंडिया गठबंधन से है। अमराराम जी के साथ पूरी Congress साथ खड़ी है, पूरी rlp साथ खड़ी है।
तो क्या तो क्या क्या तो क्या मानते हैं कि आने वाले समय में अमराराम जी कॉमरेड छोड़ के Congress में शामिल होंगे परमानेंट?
नहीं, जरूरी नहीं है सर, इंडिया गठबंधन के साथ है। हम कहाँ चाहते हैं? हम विपक्ष मजबूत ही चाहते हैं। हम विपक्ष को खत्म करने की प्लानिंग नहीं करते हैं। विपक्ष को खत्म करने की प्लानिंग modi सरकार करती है, जो मुंह की खाएगी और इस बार अपने वापस घर पे जाएगी।
लगता है modi सरकार तानाशाही कर रही है।
बिल्कुल modi सरकार कर रही है सर।
कैसे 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 कैसे?
मैं दावा करता हूं इस बार modi प्रधानमंत्री नहीं बनेगा। मैं आपके मीडिया के चैनल के
कौन बनेगा फिर, कौन बनेगा?
प्रधानमंत्री कोई भी बने जो देश हित में।
कोई नाम बता दीजिए, Congress में नाम बता दीजिए मुझे एक बार।
सर, इंडिया गठबंधन जो सब सर्वसम्मति से मिलकर तय करेंगे वो प्रधानमंत्री बनेगा।
तो कोई तो नाम होगा, चार पांच नाम होंगे आप।
सर, इंडिया गठबंधन एक ऐसा है
Rahulgandhi, Rahulgandhi को मान लें?
सर, सर्वसम्मति से हम इंडिया गठबंधन बनाए तो ये चीज गठबंधन पे छोड़ेंगे कि वो किसे प्रधानमंत्री बने।
जनता Rahulgandhi को पप्पू कहती है।
सर, ऐसा कुछ नहीं है। अगर कोई बंदा, कोई बंदा इस देश में कश्मीर से कन्याकुमारी तक चला है तो वो Rahulgandhi है। अगर ऐसा कोई इन्होंने पांच किलोमीटर भी कोई यात्रा निकाली है, modi जी ने कभी एसी से बाहर निकले, थोड़ा माहौल देखें, ये गर्मी का माहौल आप आज देख रहे हो, modi जी को भी थोड़ा ये माहौल दिखाइए। परसों यहाँ पे अमित शाह भी आए थे रोड शो करने, उनको पूछिए रोड शो में क्या रहा। सर, जितनी रोड शो में उनके भीड़ होती है ना, उतनी हमारे एक वार्ड अध्यक्ष बनाते हैं, उसका जुलूस निकाला जाता है। ये है सीकर की फिजा।
मैं मैं आपसे सवाल करता हूं कि क्या Rahulgandhi को पप्पू कहना उचित है या नहीं?
नहीं सर, बिल्कुल गलत है। इन लोगों ने हजारों करोड़ रुपए Rahulgandhi को मात्र उसकी जो है उसको खराब करने में लगाए हैं।
ठीक है, एक सवाल ये भी है कि अपने शेखावाटी भाषा में Rahulgandhi, सॉरी पप्पू को एक बड़ा बच्चा कहते हैं।
बिल्कुल, वो एक ऐसे बच्चे हैं, ऐसे प्यारे बच्चे हैं जिनको पूरा देश चाहता है।
तो बच्चा तो कभी राजनीति कर नहीं सकता।
सर, बच्चा ही बड़ा होके राजनीति कर
बड़ा हुआ नहीं, बच्चा है अभी, हाल फिलहाल बच्चा है।
कस,
पप्पू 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 जब बोल दिया तो बच्चा ही है अभी तो।
सर, कश्मीर से कन्याकुमारी चल के वो मेच्योरिटी उन्होंने हासिल की है जो आज कोई इस देश का किसी नेता ने हासिल नहीं की है।
प्रधानमंत्री modi ने शहजादा भी कहा है उनको।
सर, मैं आपसे कहना चाहता हूं, प्रधानमंत्री जी modi झूठ, एक झूठ को झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ सौ बार बोलने से कोई झूठ सच नहीं होगा। modi झूठ का पुतला है और इस बार modi की विदाई तय है।
ठीक है, हमारे साथ ये और भी पब्लिक है। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम अमर सिंह पंवार है।
अमर सिंह जी बहुत ज्यादा उछल रहे हैं, थोड़ा बता दीजिए।
और modi जी ने अगर modi जी काम करते तो हमारे, मैं पूर्व सैनिक गनमैन गार्ड कल्याण संघ का संभाग अध्यक्ष हूँ। हमारे भवानी सिंह जी लोरवाड़ा जो संयोजक हैं, उन्होंने ब्लड से लिख के और अपना वो ज्ञापन दिया था। उस ज्ञापन पे प्रधानमंत्री के नाम भेजा है हमने कलेक्टर के द्वारा, और प्रधानमंत्री ने आज तक उस पर विचार नहीं किया, जबकि वो ज्ञापन 2023 में दिया गया था। एक साल होने को आ गया, एक साल में मतलब उन्होंने सुनवाई नहीं की। और जो सैनिक हैं उनको अग्निवीर बनाया इन्होंने, अग्निवीर बना के उनको अग्निवीर न बना के उनको modi सेना के लिए तैयार कर रहे हैं modi जी। मैं दावा कर रहा करता हूँ इस चीज़ का, क्योंकि ये चार साल बाद में इनको रोजगार कहाँ से मिलेगा।
ठीक है ठीक है, एक BJP वाले कैंडिडेट आए हैं। देखिए यहाँ पे माहौल गर्मा गया है और क्योंकि लगातार Congress और BJP दोनों पार्टियां लगातार अपने वर्चस्व में है और लगातार अपने अपने दावे कर रही है। मेरे साथ BJP जुड़ चुके हैं। सर क्या नाम आपका?
शिव प्रसाद नाम है मेरा।
शिव प्रकाश जी, पूरा माहौल देख रहे होंगे आप लगातार, आप सुन भी रहे हैं बातों को, क्या मानते हैं, किस प्रकार देखते हैं?
ऐसा है, मैं अब तक का जो मैंने माहौल देखा है उस हिसाब से नंबर एक बात ये कि आज दो बार मान लो सांसद साहब यहाँ से सांसद रह चुके, तो क्या जनता ऐसे जीता के भेज देती है क्या? विधायक हमारा नहीं जीता, हमने एक्सेप्ट किया, विधायक तो नहीं है ना यहाँ से। अब दो बार अगर जीत गए वो, ये लोग कह रहे हैं कई लोग कि भाई बाहर से हैं, महाराष्ट्री बाहर से हैं। इस लोकतंत्र में हर एक बंदा कहीं से भी जाके चुनाव लड़ सकता है, लड़ सकता हो, सक्षम है उस चीज़ के लिए। ये थोड़ा ना कि वो अपने एरिया से जाके चुनाव लड़ेगा। और आज जैसे मैं सीकर में हूँ, सीकर में सत्तर परसेंट लोग जो है वो बाहर से आके बसे हुए हैं, तो क्या यहाँ, यहाँ के नागरिक नहीं हो? आईडी कार्ड यहाँ के बने हुए हैं, तो ये तो कोई मुद्दा ही नहीं है। रही बात विकास की, तो विकास के अंदर ये है कि हमें बताने की ज़रूरत नहीं है, बच्चा बच्चा जानता है कि क्या क्या विकास हुआ है। एक छोटे बच्चों के बच्चे को भी आप पूछोगे ना कि नरेंद्र modi कौन है, वो बता देगा, और Rahulgandhi कौन है वो पूछ लेना आप, अगर बता दे तो आप मेरे को बता दें।
आरोप लगे रहे हैं कि पिपराली का जो आश्रम है संसार सांसद मोदी का। Sir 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 आरोप लग रहे हैं कि जो पिपराली का आश्रम है वो भी अवैध रूप से बना हुआ है, कागज उनके पास नहीं है।
देख देखिए देखिए देखिए, हम किसी पे भी आरोप और प्रत्यारोप करने वाले कोई नहीं होते, वो सब जो है वो कोर्ट पे है।
हाईकोर्ट हाईकोर्ट ने
अगर ऐसा कुछ रहेगा तो कोर्ट का सामने आएगा, बाकायदा पब्लिक में, अखबार में। मैं आपसे पूछता हूँ, आपने कहीं देखा, आपने सुना है? नहीं सुना है। हमने कह दिया सर उस पर आरोप है, उस पर आरोप है, तो वो कोर्ट करेगा जस्टिफाई। ऐसा कहीं कोई आरोप वगैरह कुछ भी नहीं है, ये सब मनगढ़ंत है। हर एक व्यक्ति किसी पे आरोप
आपके सामने Congress Congress वाले समर्थक लगा रहे हैं आरोप।
सर आरोप, मैं कह रहा हूँ आरोप लगाने का कार्य है तो लगाओ ना, उसको प्रमाणित करें, लाइए कॉपी, अभी मंगा लीजिए, मल्टीमीडिया का जमाना है, मंगाइए ना आप तुरंत कॉपी।
राजनीति सबसे गंदा प्लेटफॉर्म बताई जा रही है इस जमाने में, कलयुग में, लेकिन फिर भी संत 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 लगातार इसमें आ रहे हैं। तो बात बाबा सुरेंद्र सरस्वती कर लें, बात बालकनाथ की कर लें, बात और किसी कर ले?
YogiAdityanath की कर ले।
सर ये तो मैं कह रहा हूँ ना कि ये तो एक पार्टी का डिसीजन होता है कि वो किसको लाएं या किसको नहीं लाएं, ये तो उन पर डिपेंड है वो किसको लाना चाहते हैं।
BJP कह रही है, BJP लगातार, BJP लगातार कह रही है कि अगर, अगर किसी के भी गले में पट्टा डाल दिया है टिकट का तो वो जीतेगा।
वो पार्टी भारतीय जनता पार्टी में कैसे आए?
सर, ऐसा होता तो फिर राजेंद्र पारीक जी यहाँ से कैसे जीतते?
कैसे?
आपके सामने है। अगर ऐसे पटा या जनता एकदम सक्षम है, उनको लगता है वो उसको वोट करेगी।
राजेंद्र पारीक ने तो चुनाव जीता, जीता ही था, उन्होंने तो चुनाव जीता ही था।
और
हमारे साथ एक, एक युवा जुड़ रहे हैं, युवा जुड़े हैं, क्या बोलेंगे आप?
मेरा नाम अशफाक भाटी। मेरे को एक सिंपल बात पूछ रहा हूँ, इन बा-, भाजपा के हिसाब से Congress में अनेकों खामियां हैं, है कि नहीं है? तो फिर आप Congress के नेताओं को लेकर उनको टिकट देके चुनाव क्यों लड़वा रहे हो? इस बात का तो बताओ हमें। आपको लगता है कि Congress में अनेकों खामियां हैं, आप जहां देखो Congress के बंदों को उठा रहे हो, अपने है अब आप खरीद रहे हो।
हम्म, बिल्कुल श्योर एंड सर्टेन,
इसके कोई भी, कोई भी चला के BJP किसी को इनविटेशन देने के लिए नहीं जाती है वो।
बिल्कुल श्योर एंड नहीं, नहीं जाती तो फिर रामनिवास मेहता और ये क्यों आए?
और BJP एक ऐसी पार्टी है जिसमें जो भी आना चाहे उसका स्वच्छ मन से
वॉशिंग मशीन है।
मैं प्रमाणित करता हूं सर, मैं प्रमाणित
बुला। मैंने अभी आपसे पहले भी बोला है कि BJP सभी लोगों को साथ लेके
नहीं कर पाया ना
सर ये सुन,
चलती है, समझ रहे हैं आप बात को?
अगर मैं प्रमाणित नहीं कर पाया कि भाजपा चोरों निकम्मों की सरकार है तो यहीं खड़ा खड़ा इस्तीफा दे दूंगा।
अब आ, चलो ठीक है, आप, आप, आप परमानेंट कैसे करेंगे?
अगर प्रमाणित नहीं कर पाया तो।
परमानेंट करिए।
आप एक बात बताओ, इनको अनेकों खामियां Congress में नजर आ रही है। Congress को आपने नेताओं को, कार्यकर्ताओं को आपने उठा के
लगता है, लगता है कॉमरेड, कॉमरेड जीतेगा, लगता है अमराराम।
कौन? कॉमरेड अमराराम। सर कॉमरेड अमराराम तो जीत चुका है और इनकी बौखलाहट बता रही है।
शॉट जीतेगा।
अमित शाह यहाँ पे आ रहे हैं, नरेंद्र modi यहाँ पे आ रहा है, YogiAdityanath यहाँ पे आ रहे हैं।
साढ़े चार लाख वोटों से, साढ़े चार लाख वोटों से
उनके हिसाब से आपको पता है ये नेशनल सीट है
साढ़े चार लाख से जीतेगा, ये हम कह रहे हैं।
सर ये तो, ये तो चुनाव का रिजल्ट आएगा, ये तो चुनाव का जब रिजल्ट आएगा ना तो पता पड़ जाएगा सर। वो तो उसके लिए तो अपन प्लीज जस्टिफाई नहीं कर सकते।
नहीं तो मैं ये बता रहा हूं कि आप बाबा की पैरवी कैसे कर सकते हो?
रही बात, रही बात Congress की, अमराराम जी की,
इनको बोलने दीजिए, इनको बोलने दीजिए, इनको बोलने दीजिए, इनको, इनको, इनको अपना जवाब देने दीजिए, इनको अपना जवाब दे-, इनको, इनको अपना जवाब दे दीजिए।
मंत्री को, गृह मंत्री को आने की आवश्यकता पड़ गई, गृह मंत्री को आने की आवश्यकता पड़ गई। अरे अमराराम इनके हिसाब से सुमेधानंद सरस्वती जी जीत रहे हैं ना। मैं तो मेरा क्वेश्चन कर रहा हूँ आपसे, आपसे क्वेश्चन, इनके हिसाब से सर सुनिए, इनके हिसाब से सरस्वती साहब जीत रहे हैं, तो यहाँ पे गृह मंत्री को आने की क्या आवश्यकता पड़ गई?
मतलब सुधरोगे नहीं हम, हम सुधरेंगे, सुधरेंगे।
और जब आए उनका क्या था कि हम सीकर शहर में आके भाषण देके भीड़ नहीं मिली सर भाषण देने को, मुंह दबा के बाईपास से निकले वहाँ पर,
हाथ हिला के चले गए।
ठीक है, तो मैं बात तो, बात तो करूं,
मुंह दबा के बाईपास से निकले।
जहां सर गृह मंत्री, गृह मंत्री, गृह मंत्री को आने,
बा, बा, जगदेव जी बात तो करूं मैं। अरे
बिल्कुल कर लो, कर लो आप एक बार सुनिए, सुनिए बॉस।
सुनो तो सही सर, सर,
देखिए यहाँ पे माहौल बहुत ज्यादा गर्मा गया है, लेकिन फिर भी मैं छोड़ूंगा नहीं यहाँ पे ताल, क्योंकि मुझे करनी है कवरेज।
सर मैं ये पूछ रहा हूँ सर, एक मिनट, मैं ये पूछ रहा हूँ कि जहां देश का गृह मंत्री है उसका जहां सभा होती है या भाषण होता है वहां सत्ताईस सौ तेरह आदमी को पहुंचने से ये क्या, क्या तात्पर्य देखोगे आप?
सर मैं, मैं ठीक है, ठीक है जगदेव जी, जगदेव, जगदेव जी जग
उस चीज में, उस चीज में हम ये चाहते हैं उस चीज में हम ये चाहते हैं कि जहाँ देश का गृह मंत्री देश का गृह मंत्री है वो अगर नीचा देकर जाए तो उसके बाद में प्रधानमंत्री और उसका क्या सुमेधानंद
मेरे पास मेरे पास BJP मेरे पास
आप
सरस्वती का क्या
ठीक है।
एक मिनट।
तात्पर्य होगा? आप ये हमें
सबसे बड़ी बात यह है, आप आपने भी सारी चर्चा सुनी है और जो भाई साहब उनकी भी सुना है। यहाँ आप एक बार काउंटिंग करेंगे तो एकमात्र बंदा यदि BJP से पहुंच रहा है तो आप सोचिए कि BJP की स्थिति यहाँ पर क्या है।
BJP क्या स्थिति है सीकर में?
इस पूरे जिले में इनकी यही स्थिति है। और अब आप बात करें और अमराराम जी की, सुनिए बात कि सिंगल अगर आदमी यहाँ पहुंच पा रहा है तो सोचिए क्या स्थिति है इनकी।
नहीं, बाद में करूँगा सर सर, सर आरोप लग रहे हैं आप पे BJP के।
सर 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 BJP का एक एकमात्र बंदा सौ के बराबर है।
आप आप आप
हमें सौ को बुलाने की ज़रूरत नहीं है।
एक मिनट, क्या कहेंगे आप?
नंबर एक बार।
क्या कहेंगे आप? क्या कहेंगे आप?
एक अगर इनका एकमात्र बंदा सौ के बराबर है तो इनको इन
सर अध्यक्ष जी, अध्यक्ष जी, अध्यक्ष जी,
वो बोलते हैं ना तो वहाँ एक के बराबर हजार होते हैं,
नहीं नहीं इनको अगर सौ एक सौ के बराबर है तो सर इनको
नाच न जाने आंगन टेढ़ा नाच न जाने आंगन
हजार।
इन एक मिनट, एक दो, एक जवाब दूंगा।
टेढ़ा। अब आने को कोई आया नहीं इनके।
अरे एक मिनट, इनको अगर यहाँ से एक लोकल कैंडिडेट नहीं मिलता है, पिछले दस साल से एक हरियाणा का आदमी यहाँ आकर राजनीति कर रहा है, ये कह रहा है सौ के बराबर है।
पता नहीं है, है,
दूसरी बात, अभी भाई साहब ने बोला था पहले कुछ देर पहले कि किसी भी आदमी को चुनाव लड़ने का अधिकार है, तो इनका शीर्ष नेतृत्व जो है पिछले बीस साल से चिल्ला रहा है। जब हमारी सोनिया जी सीएम यहाँ वो पीएम बनना चाह रही थी तो उन्होंने उठाया था मुद्दा विदेशी मूल का, उन्हीं के पास भी आधार कार्ड है, उनके पास भी वोटर आईडी कार्ड जो आपने बोला ना कि जो कार्ड है वो सारे उनके पास भी है। तो ये जो दोगली राजनीति BJP करती है ना, इसी के लिए हर जगह पिट रहे हैं। और मैं आपको ये गारंटी कर रहा हूँ कि इस चुनाव में ये चारों खाने चित आने वाले हैं और जैसे एक हैं उसी तरह इनकी एक सीट ही इनके राजस्थान में आने वाली है।
ठीक है। अध्यक्ष जी, अध्यक्ष जी लगातार BJP कैंडिडेट पहुंचे हैं और उन्होंने कहा कि एक सौ के बराबर है, सौ चुनार, सौ सुनार, सौ, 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 सौ चुनार की एक, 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 एक लोहार की।
तो चूहे खा के बिल्ली उसको वाले हैं ये।
बिल्कुल एक लोहार की, बिल्कुल एक लोहार की देना चाहेंगे।
का जवाब है सुनो।
मैं इनको जय श्री राम का जवाब जरूर देना चाहूंगा। हम भी बोलेंगे जय श्री राम, जय श्री राम, इस बार BJP का काम तमाम।
क्या कहेंगे आप? देखिए लगातार Congress
देखिए देखिए
और मैं आपको गारंटी कर रहा हूँ,
अध्यक्ष
देखिए BJP
आप नहीं नहीं आप इनसे सुनिए, बीस फोन करवाइए, यदि इनके दो बंदे भी आ जाएं तो मैं आपको गारंटी कर रहा हूँ।
बहुत शर्मनाक बात कही है।
देखिए देखिए सुनिए मेरी बात।
अभी करवाइए सबके सामने फोन, दो हाथ ये कर चुके हैं फोन मेरे सामने, एक सिंगल आदमी आके कहने पर
देखिए BJP का काम तमाम तो जब हो जब सामने कोई कैंडिडेट तो हो।
तो बुलवाइए, आपको पता चल जाएगा।
है?
गठबंधन के अंदर जहां कैंडिडेट ही नहीं है, आपको मिलजुल के फिर एक कैंडिडेट खड़ा करना पड़ रहा है, तो काहे का कंपटीशन मान रहे हो आप?
आप कराइए, लाइव कराइए इनसे बीस फोन, एक भी आदमी नहीं आएगा इनके पास में।
हमारे हमारे कंपटीशन तो लाओ सामने, कैंडिडेट तो उतारते जब भी तो कोई होता। हम जीते हुए हैं और आप मान के चलिएगा कम से
इंडिया गठबंधन का
ये गठबंधन की बात कर रहे हैं।
कम भी चार लाख पार जीतेंगे हम, चार लाख पार। ये आपको मैं यही कह रहा हूँ, आप देख लीजिएगा।
ये सुनो, हेलो सर,
अध्यक्ष जी, अध्यक्ष चार लाख पार का दावा किया है,
सर मैं आप चार लाख पार कर रहे हो सर, ऐसे शोर ऐसे चार लाख पार करेंगे सर।
आपकी आपकी टाइटाई फीस है।
modi के नाम पे ये सोते रह जाएंगे। इन लोगों ने modi के नाम पे जो चुनाव जीतने का जो बनाया था ना झूठ का पुलिंदा, वो अब हवा हो चुका है, वो हवा हो चुका है।
है। जी अध्यक्ष जी, जी अध्यक्ष जी आप मेरी बात सुनो, इन्होंने 100 यानी 4 लाख पार बोला, चलो 4 लाख पार के लिए, पार के लिए हम समर्थन करते हैं, उनका कोई दिक्कत नहीं है, हमें कोई भी आपत्ति नहीं है। लेकिन एक सौ सीट उसके बाद में भी रहती हैं। उन एक सीट एक सीट के लिए आप किसको दोगे? वो एक सीट लेकर आप रहोगे या खुद हम रहेंगे? वो तो आगे का भविष्य बताएगा ना।
उसके हाल फ़िलहाल की स्थिति ये है कि BJP कैंडिडेट पहुँचा है, उसने बोला 400 पार, क्या कहेंगे आप?
तो 400 पार के लिए तो हम हम खुद भी कह रहे हैं कि हम तो इंडिया गठबंधन तो 400 पार है।
सर चार मैं बता चार सर अगर
इंडिया इंडिया गठबंधन गठबंधन तो 400 पार ही है और 400 पार से भी शायद हो सकता है ऊपर।
बिना काम के क्या बिना काम के 400 पार कैसे लगाओगे आप? आप आ, आप आपकी योजना प्रधान प्रधानमंत्री आवास योजना नगर परिषद के अंदर दो ट्रक फर्मों के भरे हुए हैं उसका कोई निस्तारण नहीं है। अभी इन्होंने बजट के अंदर सूर्यदेव योजना का नाम लिया 300 यूनिट बिजली का नाम लिया साढ़े चार सौ में सिलेंडर का नाम लिया। आज वो मुद्दे धरातल पे नहीं है तो modi modi कर रहे क्यों भाई? modi का चुनाव थोड़ी है loksabha का चुनाव है।
सर
इसके अंदर इनको ये पूछो
एक सवाल एक सवाल एक सवाल
सर सर
आप पूछो इनको।
एक सवाल सर आपसे सवाल वापस पूछना चाहूँगा।
सर, एक मिनट एक मिनट, आपका
मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा था कि पाँच सौ रुपये में सिलेंडर मिलेगा, लेकिन BJP जब सत्ता में, बात सुनिए बात सुनिए, BJP जब BJP जब BJP जब सत्ता में आई तो उनका साढ़े चार सौ मिल रहा है, लेकिन आज भी कई घर ऐसे हैं कि जहाँ पे साढ़े चार सौ में सिलेंडर नहीं मिल रहा।
चार सौ में साढ़े चार सौ मिल रहा है।
सर मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, क्या है कि किसी भी कार्य को करने में ये तो है कि ये तो नहीं आपने बोल दिया तुरंत हो गया, ये तो मैं नहीं मानता। अब आपको मैं एक दो चीज़ बताऊँ, गहलोत साहब ने बिजली का फ्री का सिस्टम किया था, आप बिल उठा के देख लो, अन्य के नाम पे डबल पैसे हैं, अन्य चार्जेस। अब आप उसमें लिख के दो ना अन्य। दूसरी बात, अभी अभी आप कहीं से भी पूछिएगा, ब्लैक
दिखाओ बिल दिखाओ तो आप। आप बिल दिखाओ नील आ रहा हमारे तो बिल नील आ रहा हमारे बिल राजस्थान सरकार से नील है।
नील के बहुत सारे बिल मिले आप डेटा उठाइए डेटा डेटा मिल जाएगा आपको।
नील आ रहा है ज़ीरो ज़ीरो। हाँ।
गहलोत सरकार।
दिखाओ बिल ऐसे आरोप लगाने से थोड़ी होता है।
ज़ीरो है सिर्फ़ ये झूठ बोलते हैं।
चलता था पहले यहाँ पे,
डेटा वाइज उसमें लिखा था बिल माफ़ हुआ है।
झूठा आरोप लगाने से थोड़ी होता है।
वो सिस्टम बंद हो चुका है। आज आपको शहर में बिना डायरी के सिलेंडर नहीं मिलेंगे। पहले ब्लैक होती थी, अभी बंद है।
क्या मानते हैं कि कहीं ना कहीं सुमेधानंद सरस्वती हार सकते हैं हल्का फुल्का?
सर मानने का तो प्रश्न ही नहीं है, किसी कंडीशन में नहीं हारेंगे, क्योंकि अगर कोई व्यक्ति जीतता है तो उसका तो विकास का मुद्दा।
प्रश्न नहीं उठेगा। बहुत काम किया उसने।
तीसरी बार तीसरी बार।
मैं बता रहा हूँ आपको, मेडिकल कॉलेज सुमेधानंद जी सरस्वती, आप देखिए, आप आप मुझे बोलने देंगे तो बोलूँगा, आप फिर बोलिएगा।
तीसरी बार घर जाएगा। मेडिकल कॉलेज मेडिकल कॉलेज राजेंद्र राठौड़ जो गवर्नमेंट की तरफ़ से मेडिकल कॉलेज आया था वो राजेंद्र राठौड़ चूरू लेके गए झूठी बात।
नंबर दो, यूनिवर्सिटी सर, यूनिवर्सिटी महाराष्ट्र की जो अभी एमओ एमओयू
सब।
अगर मेडिकल कॉलेज अगर मेडिकल कॉलेज सांसद जी लेकर आए हैं तो उनके नाम पर टीका क्यों नहीं उस पे?
पानी का सेंक्शन हो चुका है, एमओयू पानी का एमओयू हो चुका है, वो अभी हम लेके आएँगे।
उस पे नाम क्यों नहीं है?
भाई ने आई थी मेडिकल कॉलेज
झुंझुनू में आप ये मान के चलिएगा शीश राम जी चुनाव लड़के चले।
सांसद जी ने एक काम किया है, चढ़ा को गोद लिया और वहां पर इतने इतने बड़े खड्डे हैं। आपने जो
चढ़ा मेरा गांव है, मेरा गांव चढ़ा।
तो आप देख लो चढ़ा के अंदर क्या विकास किया है, सांसद साहब ने गोद लिया है।
गोद में रखा है, चला को गोद लिया और गोद में रखा है। और मैं सा-, मैं सांसद जी को हिंदू समाज की ओर से एक बात कहना चाहूंगा, modi जी अपने हिंदू समाज के बहुत बढ़िया प्रतीक हो रहे हैं। मैं कह रहा हूँ हिंदू समाज में हमारे एक रिश्ता होता है पति पत्नी का, और जब भी हम उस पति पत्नी के रिश्ते के चक्कर काटते तो सात फेरे में सात रस्म निभाते हैं। हर रस्म के साथ पति पत्नी के रिश्ते को निभाए जाते हैं। जो सर अपनी पत्नी का नहीं हो चुका, ना उसको रखा है,
प्रधानमंत्री
सर छोड़िए एक मिनट, एक मिनट,
छोड़ा है, वो देश
sir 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 BJP की अहमियत बढ़ जाती है यहाँ पे, क्योंकि प्रधानमंत्री modi के भी पत्नी नहीं है और उन्हें छोड़ रखा है।
क्या होगा? अरे एक मिनट सर।
क्या कहेंगे आप?
सरस्वती जी के भी नहीं है।
देखिए, वो हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, किसी भी प्रधानमंत्री जी के व्यक्तिगत किसी चीज़ के लिए बोलना मैं उचित नहीं समझता सर।
ठीक है, ठीक है,
हाँ
और जब प्रधानमंत्री नहीं, नहीं सर,
ठीक है, शिव जी, शिव जी, शिव जी, एक सवाल मेरा आपसे ये था कि पप्पू कहा है प्रधानमंत्री modi ने, पप्पू कहा है, पिछले दिनों एक अभद्र व्यवहार किया गया था, अभद्र शब्द किया गया था अजमेर में। अजमेर में एक Congress कार्यकर्ता ने BJP, BJP, BJP कार्यकर्ता के लिए, नेता के लिए कुछ कहा था, लेकिन वहां पे जयपुर प्रेस कॉन्फ्रेंस बैठी, पीसी बैठी, पीसी बुलाई गई बाकायदा और भारी विरोध हुआ। लेकिन हाल फिलहाल की स्थिति यह है कि प्रधानमंत्री modi ने संसद में, loksabha में खुल कर कहा है पप्पू।
सर, ये प्रधानमंत्री जी नहीं बोल रहे हैं, ये पूरा देश ही बोल रहा है।
ये उनके अंदर खुद बोल रहे हैं,
देश बोल रहा है, देश, देश, देश,
क्या करें उसको?
ये उनके
देश, देश,
सर ये उनकी ओछी मान, ये उनकी ओछी मानसिकता बोल रही है।
संस्कार बोल रहे हैं सर, ये उनकी मानसिकता बोल रही है सर, ये उनके संस्कार बोल रहे हैं।
हम प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी को आज भी modi जी कहते हैं, लेकिन ये उनकी ओछी मानसिकता बोल रही है कि वो हर किसी आदमी को उनकी छवि खराब करने में लगे हुए हैं।
अभी उन्होंने कहा भाई ने कि व्यक्तिगत चर्चा नहीं होनी चाहिए और सिर्फ प्रधानमंत्री करने हैं।
और ये पैसों के दम पे जो छवि खराब करने के लगे हैं, इन्होंने खाली अपने दोस्तों को अंबानी और अडानी के अलावा किसी को फायदा नहीं पहुंचाया है। एयरपोर्ट इन्होंने बेचा है, ट्रेन इन्होंने बेचा है, रेल इन्होंने बेचा है। जो भी सत्तर साल में इस Congress ने इकट्ठा किया वो इनको बेचने में लगे हैं और मेरे को लगता है लगभग सब कुछ बेच दिया। अब इनको खाली माँ और बाप बेचने के लिए बचे हैं, क्योंकि लुगाई तो इन्होंने रखी नहीं है, अब माँ और बाप बेचने पे लगे हुए हैं ये लोग।
ये, ये एक नए युवा है।
देखो देखो मेरी सुनिए भाई साहब, लड़ने में कुछ नहीं पड़ा। अगर Congress पार्टी के पास प्रत्याशी रहते तो हमारे आदरणीय जैसे अमराराम जी को क्यों खड़ा करते? कल तक जो अमराराम जी को गुंडा बताते थे वो Congress वाले अमराराम जी के पास क्यों जा रहे हैं बताओ भाई? Congress के पास कोई चेहरा नहीं है। कल तक बोलते थे कि देख ढाका ड्रेस में गुंडा पालते अमराराम जी, आज अमराराम जी इतने अच्छे क्यों लग रहे हैं Congress वाले को? उनको पता है कि अमराराम जी की छवि ऐसी थी, अमराराम जी को लाएंगे। Congress वाले के पास तो कुछ है ही नहीं चारा। आप बोल रहे हो कि स्वामी जी, आप बोलेंगे स्वामी जी हारेंगे, क्यों हारेंगे?
ये बोल रहे हैं।
हर ही टाइम पे दो चुनाव में विरोध में Congress वो BJP जीतती है, अभी भी जीतेगी और चार लाख पार जीतेगी। और ये बात ईवीएम मशीन की, तो ये आपके सबके गलत फहमी है कि चोरी ईवीएम मशीन में। अगर किसी को वहम है तो ईवीएम मशीन को भी चेक कर लो। अगर Congress पा-, Congress के पास अगर Congress के पास चेहरा होता govindsinghdotasara जैसे बड़े दिवंग आदमी, उनको चुनाव लड़वाते।
भाई साहब बीस लाख ईवीएम आई थी।
कहाँ गए राजेंद्र पारीक को चुनाव लड़वाते?
आपने, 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 आपने ईवीएम का नाम लिया है।
अमराराम जी को क्यों चुनाव लड़वा रहे हैं Congress वाले? अमराराम जी को क्यों लड़वा रहे हैं?
Congress ही क्यों अच्छे लग
हाँ
ईवी, ईवी,
रहे हैं आपको फिर?
हाँ, ईवीएम की जांच करवा लीजिए।
आपको क्यों लग रहे हैं अच्छे?
आपने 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 ईवीएम की गड़बड़ी का नाम लिया है।
सर एक हाँ चेक करवा लो किसी के बेम तो।
पूर्व पूर्व election कमीशन कमिश्नर ने साफ़ दावा किया है कि ईवीएम में गड़बड़ी थी।
हाँ तो वो पूरा हुआ क्या?
प्रूफ हो गया, क्या करेंगे?
क्या हुआ?
प्रूफ हो चुका, सुप्रीम कोर्ट ने।
फिर क्या हुआ? तो modi तो वहीं बैठे हैं अभी तक।
नहीं जब मोबाइल
modi तो वहीं बैठे हैं अभी तक। नहीं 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 हाँ जेल जाएँगे उस देखे जाएगी।
जब मोबाइल है ना हैंग हो सकता है तो
नहीं नहीं, बात हो रही है, बात हो रही है, बात हो रही है, बात हो रही है, बात हो रही है।
बात अगर आप
आपने कही है कि ईवीएम में गड़बड़ी की बात कही है, मैं कहता हूँ, मैं
मैं मैं नहीं बोल रहा हूँ ये बोले कि ईवीएम में गड़बड़ी आप कैसे बोल रहे हो कि चार लाख वोटों से जीतेंगे? अभी अभी भाई साहब बोल रहे थे कि चार
मैं बोल रहा हूँ, मैं
कैसे वोट डाल दिया आपने?
कि चार लाख वोटों से कैसे BJP जीतेगी तो हमेशा जीते रवि जीतेगी।
मोबाइल हैकिंग की क्या होता है तो वो भी होगी।
विरोध विरोध बाबा का रहता है तो विरोध में वो तो जीतते हैं।
तो ईवीएम में गड़बड़ी, ईवीएम में गड़बड़ी की शिकायत
हम बदलेंगे हम बदलेंगे। भाई मशीन में Congress का हाथ ही नहीं है तो वोट कौन देगा? हम उनके मानसिकता को बदलेंगे कोई मशीन में तो Congress का हाथ नहीं है। BJP की तरफ़ आओ modi की तरफ़ आओ modi को चार सौ पार लाओ हम लेंगे उसका जवाब। देखिए बात ये है ये क्या है ये ये बौखला गए। अभी हमारे हमारे प्रधान जी के गाँव में कोई ढूंढ था उसमें भी लड़ ली है कि बाबा जी ने बाबा जी तो क्रिमिनल है। ऐसी कोई भाषा बोलने की होती है क्या? हम मान सम्मान करते हैं गोविंद जी का मान सम्मान करते हैं अमरा राम जी का मान सम्मान करते हैं। ये मतलब थोड़ी किसी को गुंडा बोलते हैं। भाई ये तो बोखना बोखलने काम हो गया बोखलने काम हो गया।
आप तो बोल रहे हो जाट बोर्डिंग में गुंडागर्दी है, अमरा राम गुंडा, आप बोल रहे थे, अभी बोल रहे थे
नहीं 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 ऐसा हम बोलते नहीं कभी। हमारे नहीं नहीं आप Congress लोग बोलते थे Congress लोग बोलते थे मैं भी Congress का था। अमरा राम जी को बोलते थे कि Congress तो गुंडा अमरा राम जी तो गुंडा पालते हैं।
आप हाँ आप ही तो कह रहे थे।
नहीं नहीं हमारी मुख्य बात नहीं है। आप आ, नहीं नहीं सुनो सुनो सुनो।
तो आपके बारे में बताया है कि
अजी आप गठबंधन आज करो उससे पहले की बात बता रहा हूँ जब Congress का और सुनो BJP Congress और कॉमरेड का चुनाव होता था Congress वाले अमरा राम जी गुंडा बताते थे कि पचास हज़ार में समेट देंगे तीस हज़ार में समेट देंगे।
बाबा जी ने जो कहा है ना वो वो इनकी इनकी कही हुई बात को बोला इन्होंने तो।
बाबा जी तो हमेशा विरोध में जीतते हैं और तीन लाख पार से बाबा जी चुनाव जीत गए मैं आपको बोल रहा हूँ। और मिठाई खा लेना एडवांस में शुभकामना दे रहा हूँ शुभकामनाएँ। सबको मिठाई खिलाएँगे अभी सबको।
तो फिर अमित शाह का रोड शो फेल क्यों हुआ?
है इस बार अब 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 लास्ट मोमेंट्स हैं, मैं बता चुका हूँ, बार बार बता चुका हूँ मैं कैमरे के सामने कि क्या लगता है कि अब कॉमरेड अमराराम और swamisumedanand सरस्वती कौन जीतने वाला है,
सर कॉमरेड अमराराम जीतेंगे और मैं आपके चैनल के माध्यम से, मीडिया नगरी माध्यम से दावा करता हूँ, इस बार प्रधानमंत्री नरेंद्र modi बिल्कुल नहीं बनेगा।
अमरा राम
कौन बनेगा?
जो भी बने सर्वसम्मति से बने, इंडिया गठबंधन से बनेगा, इंडिया गठबंधन से बनेगा।
इंडिया गठबंधन से बनेगा। इंडिया गठबंधन से जो पार्टी का आदमी होगा वो बनेगा।
नरेंद्र modi इस बार प्रधानमंत्री नहीं बनेगा। देश जाग चुका है, दुनिया जाग चुकी है, सबकी आँखें खुल चुकी है। मैं आपको एक छोटी सी सर एक कहानी कहना चाहूंगा। जब छोटा कह देता हूँ, शॉर्ट में कह देता हूँ।
कहानी मत कीजिए, समय नहीं है अपने पास।
एक बिल्ली सात बच्चे लाई, सात बच्चे भाग के एक आदमी ने कहा कि देखो साहब वो modi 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 जिंदाबाद कर रहे हैं। इतने में चार लोग लेकर के बाबा जी भी पास में गए, बोले गए बिल्ली के पास देखा तो वो बोले नरेंद्र modi मुर्दाबाद। अरे बोले तू तो बेवकूफ जिंदाबाद कह रहा था, ये मुर्दाबाद कह रहे हैं। बोले साहब मैं क्या कर सकता हूँ, जब उनकी आँखें बंद थी अब उनकी आँखें खुल गई है, अब आँख खुली है तो साहब यही होगा।
आँखें खुल गई है।
एक शायरी में और एक छोटी सी श्लोक में, कहानी में अध्यक्ष महोदय ने बता दिया है कि किस प्रकार से BJP राजनीति करती है। लेकिन BJP कैंडिडेट भी हमारे साथ मौजूद हैं। हालांकि पहले एक थे, अब तीन हो चुके हैं, शायद एक दो तीन मैं गिन पा रहा हूँ जहाँ तक।
लास्ट में शिवजी के पास आते हैं, शिव जी के शिव का बता रहे हैं और बहुत लंबे समय से इनको लपेटा है और Congress वाले को थामे रखा है। शिवजी जी लास्ट मोमेंट्स है और क्या कहना चाहेंगे लास्ट में?
सर ऐसा है कि जितनी भी यहाँ बातें हुई उसका जवाब तो आपको चार तारीख को मिल जाएगा। दूसरी बात ये कि इनका गठबंधन जो है वो सभी सीटों पर तो इनकी पूरी कंप्लीट तो इनकी सीटों पे कैंडिडेट ही नहीं है। तो पहली बात तो अभी तो इनके ये नहीं डिसाइड हो रहा है कि प्रधानमंत्री कौन बनेगा। भाई जब आपका सीकर में कैंडिडेट अगर क्लियर हो तो आप देश का करोगे ना। देखिए जो जो आप देखो जो आदमी अब जब वार्ड का ही चिंता नहीं होगा, शहर की पता ही नहीं, तो आप प्रधानमंत्री कैसे डिक्लेयर कर दोगे? तो ये तो अभी क्या है, ये तो बढ़ना तो दूर की बात, इनके बढ़ने से पहले भी तो इनकी डिबेट शुरू हो जाएगी कि मैं बढ़ूँ मैं बढ़ूँ मैं बढ़ूँ मैं बढ़ूँ, ये चीज़ें हैं। तो ऐसा कहीं नहीं है। BJP in any how full form से आएगी और बाकायदा चार सौ पार सीटें हम लेके आएंगे और सुमेधानंद जी है वो पाँच लाख वोटों से जीतेंगे।
कितने कितने मतों से आएगा?
मैं आपको आपके चैनल के माध्यम से कह रहा हूँ, आप ये ध्यान रखिए।
सर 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 सर।
तो ये हमारे साथ दोनों पार्टियों के समर्थक मौजूद थे। हाल फिलहाल सीकर के मैं अंबेडकर सर्किल पे खड़ा हूँ क्योंकि यहाँ पे मजमा लगता है, यहाँ पे पॉलिटिकल पार्टियाँ आती हैं और एक दूसरे से समर्थन करती है। तमाम जो मीडिया कवरेज है यहाँ पे होती है और आज हमने भी यही सुना था। मेरे पास दोनों पार्टियों के समर्थक मौजूद थे, लेकिन दोनों में समर्थन में तर्क वितर्क भी हुए, तू तू मैं भी हुई, तीखी नोकझोंक भी हुई, लेकिन ये तीखी नोकझोंक कैमरे तक ही सीमित रही। अब देखने वाली बात यह है कि दोनों पार्टियों के जो कैंडिडेट हैं, बात करें अमराराम की, Congress आईएनडी के जो गठबंधन से बिना हैं वो हैं या फिर सुमेधानंद सरस्वती हैं, जीत किसकी होगी ये देखने वाली बात होगी। सहयोग कैमरा पर्सन रमाकांत व्यास के साथ संदीप अग्रवाल, the Nagari media, Jaipur.